बरौली अहिरवाल सिकंदरा सब्जी और फूल फल मंडी में दुकानों की नीलामी में सबसे ज्यादा बोली लगाने वाले आड़तियों की मुसीबत अब बढ़ सकती है। इन दुकानों की नीलामी की शर्तों के अनुसार नीलामी के 15 दिन के अंदर बोली की आधी कीमत जमा करनी थी। ऐसा नहीं करने पर जमानत राशि जब्त करने का अधिकार है। इसी के साथ इन बोलीदाताओं की सूची आयकर विभाग में तलब कर ली है।
नवीन फल फूल एवं सब्जी मंडी बरौली अहीर में दुकानें बनकर तैयार हैं। इन दुकानों की नीलामी भी हो चुकी है, लेकिन नीलामी में बढ़ चढ़कर बोली लगाने वाले अब शर्तों का पालन नहीं कर रहे, जिसके चलते उन्हें परेशानियों का भी सामना करना पड़ सकता है। इन बोलीदाताओं को नियमों के अनुरूप नीलामी के पंद्रहवें दिन तक आधी धनराशि जमा करानी थी, जो अभी तक नहीं कराई गई है। ये बोलीदाता किश्त पर भुगतान की अनुमति मांग रहे हैं, जिसे मंडी प्रशासन ने अस्वीकार कर दिया है। अब नियमों के अनुरूप भुगतान नहीं करने वाले आड़तियों की जमानत धनराशि जब्त होगी।
अभी एक या दो दुकानों का पैसा जमा हुआ है। अब लगभग आधे से ज़्यादा अगर दुकानों का पैसा जमा हो जाएगा तो हम उसकी शिफ्टिंग की कार्रवाई प्रारंभ करते हैं।
मंडी प्रशासन जल्द ही नीलामी की नई प्रक्रिया शुरू कराएगा। इसके साथ ही इस बात पर भी विचार किया जा रहा है कि जिन लोगों ने नीलामी में सबसे ज्यादा बोली लगाकर दुकान का हक हासिल किया था, वे नियमों का पालन नहीं करते हैं तो उनका लाइसेंस भी रद्द होगा।
अब हमारे नियम में पचास परसेंट का प्रावधान है जमा करने का आवंटन के पश्चात, और तीन महीने अवशेष धनराशि तीन महीने में जमा करने का है नियम में। अब वो चाह रहे हैं दस परसेंट पैसा ले लें हम, तो दस परसेंट हमारे नियम में ही नहीं है। तो।
आपको बता दें कि 27 जुलाई को बरौली अहीर सब्जी मंडी में दुकानों की बोली लगी थी, जिसमें 8 लाख रुपए आधार मूल्य वाली इन दुकानों की बोली 70 लाख रुपए तक पहुँची थी। नीलामी में ऐसी होड़ लगी कि बोलीदाताओं ने बिना सोचे समझे बोली लगा दी। ऐसा सिर्फ एक बार ही नहीं हुआ है, सिकंदरा मंडी समिति में कई बार ज्यादा बोली लगाने के बाद भी लोगों ने तय समय सीमा में नियमों के अनुरूप भुगतान नहीं किया था, जिसके चलते नीलामी रद्द करनी पड़ी थी। यही हाल बरौली अहीर सब्जी मंडी में भी हुआ है। आयकर विभाग ने इन बोलीदाताओं की सूची तलब कर ली है, जिसके चलते अब इन बोलीदाताओं को जमानत राशि गंवाने के साथ ही आयकर विभाग का भी सामना करना पड़ेगा। Vijay Baghel, Sea News, Agra.